हाँ जी, कल टेलीग्राम ग्रुप में बहुत सारे बच्चों ने अलग अलग टाइप के डाउट्स रेज किए एंड uh, मैंने ट्राई किया कि हर डाउट को मैं वहीं पे आंसर कर दूं, बट कुछ डाउट्स ऐसे थे जो आई uh, वांटेड कि मैं सारे स्टूडेंट्स को, यानी जो टेलीग्राम ग्रुप अभी ज्वाइन नहीं किए हैं उन तक मेरी बात पहुंच जाए। सो, इस वीडियो में हम एक एक करके सारे डाउट्स पे बात करेंगे। I will try to explain each and everything once again. चलिए शुरू करते हैं। So the very first question is how smart read course works. इस पे आपको याद हो मैंने जो प्रोडक्ट लॉन्च का जो वीडियो बनाया था उसमें डिटेल डिस्कशन था, बट स्टिल यहाँ पे मैं एक वापस से इसका रिकैप आपके लिए कर देता हूँ। How smart read course works. सबसे पहले बच्चों जो पहला स्टेप है वो होगा हमारा वोकैबुलरी लेक्चर का, यानी कि पहले लेक्चर होगा वोकैबुलरी का। जो भी पैसेज हम पिक करेंगे आपके लिए, आपकी reading comprehension के लिए, उस पैसेज में जो भी difficult, important, complex words, phrases, idioms या फ्रेजल वर्ब्स होंगी उनको हम डिस्कस करेंगे लेक्चर में हर दिन फ्रॉम मंडे टू सैटरडे। ठीक, लेक्चर देखने के बाद आपको दूसरा स्टेप क्या करना है, आपको अटेम्प्ट, आपको जाना है आपके स्मार्ट रीड कोर्स के डैशबोर्ड पे और वहाँ पे आपको मिलेंगे उस ड्रिल के वोकैबुलरी फ्लैश कार्ड्स, यानी जो वर्ड्स आप लेक्चर में पढ़ेंगे वापस से आपके सामने वो फ्लैश कार्ड्स के फॉर्मेट में वापस से आपके सामने आएंगे। थर्ड स्टेप क्या होगा, इन वोकैबुलरी जो वर्ड्स आप सीखेंगे उस दिन उस पे बेस्ड एक आपका क्विज कंडक्ट होगा जिसमें हम आपसे एक वर्ड को मल्टीपल क्वेश्चन फॉर्म में पूछेंगे, सो that ये कंफर्म हो पाए कि आपने जो लर्न किया वो डेप्थ में जाके लर्न किया है, ऐसा तुक्का मार के आप कोई क्वेश्चन का आंसर नहीं दे रहे हैं और वो सच में आपको उस वर्ड को लेकर अंडरस्टैंडिंग आपकी बन गई है। तो ये क्विज आपका चेक करेगा उसको। एंड मैंने आपको बताया था प्रीवियसली कि ये जो क्विज होगा इसमें जब तक आप किसी क्वेश्चन को सही नहीं कर देंगे तब तक वो क्वेश्चन रिपीटेडली तीन चार क्वेश्चन के बाद रिपीटेडली वो आपके सामने आता रहेगा। ठीक है, तो यानी कि सारे क्वेश्चंस को आपको करेक्टली मार्क करना ही है, तभी वो क्विज ओवर होगा। जब क्विज ओवर हो जाएगा तब आपके सामने आएगा पैसेज, और पैसेज पढ़ते समय आपको एक सेपरेट टाइमर मिलेगा जिसको आप अपने अकॉर्डिंग प्लस माइनस कर सकते हैं। एक आइडियल टाइम वहाँ पे मेंशन होगा, पर फिर भी आप कुछ प्लस कर सकते हैं, कुछ माइनस कर सकते हैं अपनी रीडिंग स्पीड के अकॉर्डिंग। ठीक, पैसेज पढ़ने के बाद आपके सामने पैसेज बेस्ड क्वेश्चंस आएंगे जो आपको अटेम्प्ट करने हैं। अब इन क्वेश्चंस में मिक्स होगा जो हमारी reading comprehension के जो फेसेट्स होते हैं, like explicit information based questions के आप आंसर दे पा रहे हैं कि नहीं, और वोकैबुलरी बेस्ड क्वेश्चंस के आप आंसर दे पा रहे हैं कि नहीं, राइटर की साइकी क्या है, राइटर की टोन क्या है, या inference based questions, argument based question, यानी कि CRITICAL REASONING जो एस्पेक्ट है वो भी इस ये जो पूरा जो सेट होगा क्वेश्चंस का, इस सेट के माध्यम से हम चेक करेंगे हर दिन, ठीक है, हर दिन चेक होगा। और एवरेज अगर देखें तो इसमें हमने हर पैसेज में दस क्वेश्चन रखे हुए हैं, सो that हमें आपके बारे में इंफॉर्मेशन हर दिन इन दस क्वेश्चंस के माध्यम से मिलती रहे, ठीक, कि आप क्या प्रोग्रेस कर रहे हो। ये सब होने के बाद आपके सामने आएगी आपकी परफॉर्मेंस रिपोर्ट, जिसमें जो मेजर मेजरली जो आपको चेक करना है, इंपॉर्टेंटली जो आपको चेक करना है वो आपको चेक करना है जो हमने reading comprehension को बारह स्किल सेट में डिवाइड किया हुआ है, उन स्किल सेट पे आपको रोज चेक करना है कि आप कहाँ पे स्टैंड कर रहे हैं। और इंडिविजुअल परफॉर्मेंस रिपोर्ट के अलावा जैसे जैसे आप ड्रिल्स अटेम्प्ट करते जाएंगे, आपको जो ज़्यादा फोकस रखना है वो रखना है आपके डिटेल्ड एनालिसिस पे, कि आप ओवरऑल किस तरफ चल रहे हैं। डिटेल्ड एनालिसिस रिपोर्ट ये आपको एक नेक्स्ट टैब में, मैं अभी दिखा दूंगा, नेक्स्ट टैब में आपको दिखेगा डिटेल्ड एनालिसिस। चलिए ये आपको क्लियर हो गया। अब मूव करते हैं हम सेकंड uh, हमारा जो क्वेश्चन है वो है how can I access my course. मैं इसको आपको दिखा देता हूँ। हम्म ये जैसे smartkeeda dot com slash smart read, अभी ये जो कोर्स है ये वेबसाइट पे अवेलेबल है और वेबसाइट का जो लिंक है वो है SmartKeeda dot com slash smart read. आप अगर टेस्ट जोन यानी test zone dot SmartKeeda dot com U R L पे हैं, वहाँ पे भी एक ऑप्शन आता है, उस पर आप क्लिक करेंगे। इधर जो आपका लेफ्ट हैंड साइड पर ये जो मार्जिन होता है उसमें आपको ऑप्शन दिखेगा स्मार्ट रीड का, उस पर आप क्लिक करेंगे तो आप इस यूआरएल पे पहुंच जाएंगे, इस पेज पे पहुंच जाएंगे और यहाँ पे आपको आपका इस तरीके से कोर्स का पूरा जो ऑफरिंग्स हैं वो दिखेंगी। जैसे स्मार्ट रीड ड्रिल नंबर वन यहाँ पे आपको दिख रही है। अब जो भी लेक्चर होगा, जो मैंने बताया था अभी लेक्चर हम लेंगे, वो यहाँ पे भी अवेलेबल है। अगर मैं इस पर क्लिक कर दूं तो ये एक सेपरेट टैब में ये वीडियो ओपन हो जाएगा।
Here I am with the very first lecture on SmartRead Vocab. सबसे पहले तो आई
ठीक है, जो प्रोसेस है वो ये है कि जब तक आप एक ड्रिल अटेम्प्ट नहीं करेंगे आप दूसरी पे मूव नहीं कर सकते, क्योंकि ये लॉक्ड रहेगी। जैसे ये मैंने अभी फिनिश नहीं की है तो यहाँ पे ये लॉक्ड दिखा रही है। और इसी तरीके से जब आप आगे बढ़ेंगे, ये एक्चुअली बॉट नहीं है मेरे प्रोफाइल में, तो आपको सब पे बाय now दिख रहा है। तो कहने का मतलब ये है कि जब तक आप इसको अटेम्प्ट नहीं करेंगे यहाँ पे नहीं आ पाएंगे, इसको अटेम्प्ट नहीं करेंगे यहाँ पे नहीं जा पाएंगे। पूरा पाथ डिजाइंड है, आपको भागना नहीं है, आपको रैंडमली कुछ पिक नहीं करना है, जो मैं बोल रहा हूँ बस उसे रिलीजियसली फॉलो करना है। चलिए अब आ जाते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन क्या था। हाँ जी, तो समझ में आ गया आपको how can I access my course. जाना है वेबसाइट पे और वहां से ही आपको आप जो वीडियो लेक्चर्स हैं वो भी दिख जाएंगे और जो ड्रिल्स हैं वो भी दिख जाएंगे। ठीक, थर्ड क्वेश्चन है how many practice drills will be there in the course. जो वीडियो था अगेन प्रोडक्ट लॉन्च वाला, उसमें मैंने बताया था कि डेली ये चीज़ होने वाली है, यानी डेली मैं लेक्चर लेके लेके आने वाला हूँ और जो कोर्स की वैलिडिटी है वो वन ईयर है। तो वन ईयर में तीन सौ पैंसठ दिन होते हैं और अगर मैं संडेज़ को अलग कर दूँ तो 52 डेज़ ये अलग हो गए और कुछ हॉलीडेज़ अगर हम कंसीडर भी कर लें तो 280 प्लस 280 या 300 इसके अराउंड हमें ड्रिल्स मिलने वाली हैं एक साल में। अगर आपने छः महीने का लिया है तो ऑब्वियसली आपको उसे रिन्यू कराना पड़ेगा छः महीने बाद, अगर आप चाहते हैं कि आप और ज़्यादा इसको यूटिलाइज करें, ठीक है। सो एक साल में हमने प्लान किया है कि 280 प्लस ड्रिल्स अराउंड, मैं चाहूँगा कि 300 नंबर अचीव कर लें हम, वहाँ तक आपको ये ड्रिल्स मिल जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, how many drills will be available per day. अब ये थोड़ा सा आ, समझने वाली बात है, देख मैं दिखा देता हूँ आपको। मैं तो चलूँगा डेली, ठीक है, मैं आपको डेली लेक्चर देने वाला हूँ और उस पर हम यहाँ पे ड्रिल लाइव कर देंगे। अब मान लीजिए कि आपने वो चीज़ अटेम्प्ट नहीं की, आपने लेक्चर नहीं देखा, आपने ड्रिल अटेम्प्ट नहीं की, तो आपके लिए एक तरीके से बैकलॉग क्रिएट हो गया। अब मैं अपने आप को अगर स्टूडेंट मानूँ, मैंने मान लीजिए ये वाली ड्रिल अटेम्प्ट नहीं की, छोड़ दी, तो नेक्स्ट डे ये भी ओपन हो जाएगी सिस्टम से, सॉफ्टवेयर से। तो अब मैं अगर नेक्स्ट डे लगाने बैठूंगा तो मेरे पास ऑप्शन होगा कि मैं इन दोनों को एक ही दिन में फिनिश कर लूँ। पर मेरा सजेशन ये है कि जैसे जैसे हम आगे चलें वैसे वैसे आप भी साथ में चलें। अगर आपको कोर्स के बेनिफिट्स को पूरी तरीके से आ, उनका फ़ायदा उठाना है तो जैसे जैसे हम चल रहे हैं वैसे वैसे ट्राई करिए कि आप भी मेरे साथ चलें, ठीक है। अगर आप ऐसा कर रहे हैं कि आपने एक दिन क्लास नहीं ली, दो दिन क्लास नहीं ली, अगर आपकी परफॉर्मेंस वापस, अगर आपकी प्रिपरेशन वापस स्पोरेडिक है, तो आप, मैंने कल भी बोला था कि आप पूरा फ़ायदा नहीं ले पाएंगे, आपकी प्रिपरेशन उस लेवल की नहीं हो पाएगी, क्योंकि आप सोचेंगे कि एक दिन में चार अटैम्प्ट कर लूँ। हम हर बार ड्रिल अटैम्प्ट करने के बाद हमारे पास एक एनालिसिस करने को भी होता है, तो वो आपका मिस होगा रोज़, और फिर फाइनली बैक टू सिफर, यानी कि कोई अल्टीमेट आपका गोल जो है वो अचीव नहीं होने वाला। तो कोशिश करिए रोज़ एक ड्रिल अटैम्प्ट करें और उसको पूरा प्रॉपरली एनालाइज करें, सोल्यूशन विंडो में जाके चेक करें या क्या एक्सप्लेनेशन दिया है। फिर भी कुछ भी समझ में नहीं आ रहा तो टेलीग्राम ग्रुप है, आइए वहाँ पे अपने डाउट्स रेज करिए, हम उस पर बात करेंगे, ठीक है। तो ये था कि एक दिन में हम एक ही ड्रिल लाइव करेंगे। अब आपकी चॉइस है कि आप उसको एक दिन में चार अटेम्प्ट करना चाह रहे हैं या एक दिन में एक अटेम्प्ट करके कोर्स के साथ चलना चाह रहे हैं, it's your choice absolutely, but मेरा सजेशन मैंने आपको बता दिया। चलिए next question is where will the lectures be conducted. मैंने बताया कि लेक्चर्स जो होंगे वोकैबुलरी वाले वो यूट्यूब पर ही कंडक्ट होंगे। आ, बहुत सारे बच्चे बोलेंगे सर हमने तो पेड कोर्स लिया है, तो बाकी लोग कैसे देख लें हमारा जो पेड कोर्स है उसका बेनिफिट बाकी लोगों को कैसे मिल जाएगा, यूट्यूब पे तो फ्री होता है, सब सब देख सकते हैं।
Try to understand this thing कि अगर हम uh, जाते हैं अपने प्लेटफॉर्म पे, कोई जैसे जैसे और लोग करते हैं ना प्लेटफॉर्म पे, अपने प्लेटफॉर्म पे एक क्लोज्ड एनवायरनमेंट में लेक्चर्स कंडक्ट करने वाला फीचर, अगेन उसकी कॉस्ट होती है बच्चों, और क्योंकि ये कोर्स हमने पहली बार लॉन्च किया है, हमने ट्राई किया है इसको मिनिमल प्राइसिंग पे रखें। अगर हम उस चीज़ के लिए जाएंगे तो ऑब्वियसली खर्चा बढ़ेगा और वो खर्चा अल्टीमेटली इम्पैक्ट जो पड़ेगा वो आपके ऊपर पड़ेगा। एंड सेकेंडली अगर मैं देखूँ तो वोकैबुलरी में जो लेक्चर में है वो बस ये है कि आपके पैराग्राफ पढ़ने से पहले, पैसेज पढ़ने से पहले उन वर्ड्स का एक डिस्कशन हो रहा है यहाँ पे। अल्टीमेटली जो पेड कोर्स के फ़ायदे हैं वो फ़ायदे हैं जब आप अपने डाउट्स रेज करते हैं और जब मैं इंडिविजुअली उनको रिजॉल्व करूंगा आपके लिए। जो मेंटरशिप है, जो मैंने एक्सपीरियंस किया अपनी लाइफ में, मैंने कैसे हिंदी मीडियम बैकग्राउंड होने के बावजूद भी ये सारी चीज़ें पूरी की इंग्लिश लैंग्वेज पे अपनी पकड़ बनाई, कमांड बनाई एंड एग्जाम्स क्रैक करे, तो वो जो मेरा गाइडेंस है वो आपको ऑब्वियसली क्लोज्ड एनवायरनमेंट में मिल रहा है, तो वो फ़ायदा आपको वहाँ पे मिल रहा है। ठीक है, तो लेक्चर्स हमारे यूट्यूब पे होंगे। Next question is, do I need to learn synonyms and antonyms separately? I believe Ankit ने पूछा था। अंकित, आपको सेपरेटली कुछ भी याद नहीं करना है, जो जो होता जा रहा है, चाहे वो वोकैबुलरी क्विज की बात हो, चाहे आपकी reading comprehension क्वेश्चंस की बात हो, वो बस आपको अटेम्प्ट करना है। सिस्टम सब कुछ रिकॉर्ड कर रहा है। और let me tell you this thing कि जो सिनोनिम एंड एंटोनिम्स भी है ना, वो कभी ना कभी मेन वर्ड के तौर पे भी आने वाले हैं, तो आप ये मत सोचिए कि कुछ छूट जाएगा। अगर याद रहे आपको it's fine, very much fine, पर अगर आप सोच रहे हैं कि यार एंटोनिम्स और सिनोनिम छूट गए, तो इतने सारे जो हमारे वर्ड्स हैं वो घूम घूम के आपके सामने आते जाएंगे, अभी नहीं तो कल आ जाएगा, नहीं तो परसों आ जाएगा। तो इतना टेंशन लेने की बात नहीं है कि यार कुछ छूट रहा है। ठीक है, मैं छूटने कुछ भी नहीं दूंगा, मार्क my words, मैं छूटने कुछ भी नहीं दूंगा, क्योंकि ये जो क्वेश्चन आपके दिमाग में आया ये हमारे दिमाग में पहले आ गया जब हमने बताया था कि जो कोर्स डिज़ाइन हुआ है उसमें हमने अराउंड सौ लोगों से वर्बली बात की है, सौ लोगों से वर्बली बात की है, उनमें से मैक्सिमम बच्चे वो हैं जो इस प्रॉब्लम को फेस कर रहे हैं। और उसके बाद हमने अराउंड थर्टी के आसपास उन बच्चों से बात की जो इस एनवायरनमेंट पर रह के इस प्रॉब्लम से बाहर निकल के आज एग्जाम क्रैक करके जॉब में बैठे हुए हैं। ठीक है, so have faith in me, हम करेंगे सारी चीज़ें, पर बस आपको करना वही है जो वहाँ एक्सरसाइज में आपके लिए सामने है अवेलेबल। ठीक है, next question is, will I get PDF for vocabulary revision again? Smart course है भाई, SmartRead Course स्मार्ट है, तो पीडीएफ पे जाके मेहनत करना और ये सब करना, कागज़ पेन लेके कुछ भी नहीं करना है, सिंपली डैशबोर्ड पे आना है और जो चीज़ आपके सामने आ रही है अटेम्प्ट करना है। एआई अपना काम करेगा, थोड़ा सा पेशेंस रखिए ना, चीज़ों को होने दीजिए। आपको बोलूँगा पंद्रह से बीस दिन थोड़ा सा टाइम दीजिए, हर दिन आके अटेम्प्ट करें और पंद्रह बीस दिन बाद आप देखेंगे कि चीज़ें कैसे हो रही हैं। अभी तक आपके पास रिवीजन क्विज नहीं आया होगा, मैंने कल टेलीग्राम ग्रुप में अनाउंस भी किया था कि संडे नाइट को वो आपके लिए जनरेट होगा, मंडे मॉर्निंग यानी कल मॉर्निंग में आपके डैशबोर्ड पे वो क्विज आ जाएगा, उसको अटेम्प्ट करेंगे, क्योंकि आपने अभी एक या दो ही एक्सरसाइज अटेम्प्ट की होंगी I believe, पर आप जब दस के आसपास अटेम्प्ट कर लेंगे, जो नेक्स्ट वीक आपके सामने कस्टमाइज क्विज आएगा, तब आपको रियलाइज होगा कि ये हो क्या रहा है, गेम एक्चुअली है क्या। ठीक है, तो कुछ नहीं करना है आपको, कुछ नहीं करना है यहाँ पे। Last question, the course is not available on the app, why? ठीक है, टेक्नोलॉजी अलग अलग होती है, वेबसाइट की टेक्नोलॉजी अलग होती है, ऐप की अलग होती है, इनकी जो टेक टीम है ये भी अलग होती है। हमने ये प्रोडक्ट लॉन्च किया वेबसाइट पे पहले, अब ऐप पे इंटीग्रेशन चल रहा है। मुझे जो डेट टीम ने दी थी वो थी बारह तारीख, बट I believe कि टेस्टिंग भी होगी, तो आप ये मान के चलिए कि यहाँ से एक वीक मैक्सिमम टाइम जो लगने वाला है वो लगने वाला है। अदरवाइज नेक्स्ट हम आ, मतलब जो कमिंग सैटरडे है उस दिन आपको इसको ऐप पे भी अवेलेबल करा देंगे। ठीक है, yes, so that's it guys, I believe done. Yes, thank you very much. कल ग्यारह बजे मिलता हूं आपसे लेक्चर नंबर टू के साथ। Thank you, bye bye.